अरे भाईया आपका डारेक्ट कनेक्शन है इश्वर से तो अयोधिया कैसे हार गए गुजरात के चुनाव में मैं आपको बता रहा हूँ हम सब मिलकर इनको गुजरात में हराने जा रहे हैं मतलब कारे करता हूँ कि हवा निकल गई RSS की हवा निकल गई सारे लीडर्स की हवा निकल गई मगर दम नहीं है डरते हैं अंग्रेजों के साथ ये खड़े हो गए थे, सारे के सारे, RSS वाले, गुजरात से ही नहीं कॉंग्रेस पार्टी बनेगी, जैसे इन्होंने हमारा ओफिस तोड़ा, वैसे ही हम उनकी सरकार को तोड़ने जा रहे हैं, रेस के गोड़े को आप रेस दोड़ाईए, और शादी क गोड़े को आप शादी में बेजिए, अब बहुत हो गया, अब इनको हमें सबक सिकाना है, गुबारा जो था, वो फट गया है, राम मंदिर का इनागुरेशन किया, और राम मंदिर के इनागुरेशन में, अदानी जी दिग गए, अंबानी जी दिग गए, मगर गरीब वि भी देखा आपने अब उसका नतीजा बताता हूं पार्लेमंट में मैं यहां बैठता हूं यहां पे अयोधिया के MP बैठते हैं देखा आपने उनका चेहरा इंडिया अगडबंदन के हैं है ना मैंने उनसे पूछा कि भाईया आप मुझे एक बात समझाओ यह बीजेपी ने अपनी पूरी politics अयोधिया की politics थी चुनाओ के पहले इन्हों ने राम मंदिर का inauguration किया राम भगवान को politicize करने की कोशिश की मीडिया में फैला दिया मैंने उनसे पूछा भाईया एक बात बताओ यह हुआ क्या कि उन्होंने राम मंदिर का inauguration किया और इंडिया गडबंदन अयोधिया में चुनाओ जीत किया यह हुआ क्या और मुझे जवाब उन्होंने दिया मैं यह जवाब आपको देना चाहता हूं उन्हेंने का राहुल जी मुझे पता लगया था तकरीबन छे महीने पहले मुझे पता लगया था कि मैं अयोधिया से लड़ूँगा और जिस दिन मुझे पता लगा उस दिन मुझे यह भी मालूम था कि मैं सिर्फ लड़ूँगा नहीं इंडिया गडबंदन अयोधिया से जीतने जा रहा है मैंने कहा कि आपको कैसे मालूं है पूरी देश में मीडिया में सब जगे राम मंदिर का इनगरेशन हुआज़ तो आपको कैसे मालूं उन्हों ने कहा कि राहूल जी जब मैं आयोधिया में लोगों से बात करता था तो तो मुझे अयोदिया के लोग सिर्फ दो-तीन चीज़े कहते थे। पहली बात कहते थे कि अयोदिया में मंदिर बनाने के लिए, क्लीन अप करने के लिए बहुत सारे लोगों से जमीन ली गई। बहुत सारे लोगों की दुकाने घर तोड़े गए। और आज तक जिन लोगों के घर चीने गए, तोड़े गए, दुकाने तोड़ी गई, आज तक उनको नरेंद्र मोधी जी ने कॉंपनसेशन नहीं दिया। पहली बार, जहां भी वो जाता था, लोग उनसे कहते थे, हमारी जमीन चीनी गई, सरकार ने हमें मुआवजा नहीं दिया। दूसरी बात, अयोदिया का इंटरनाशनल एरपोर्ट बना, बड़ा एरपोर्ट, जमीन किसकी गई? अयोदिया के किसानों की जमीन गई, आज तक उनको सही मुआवजा नहीं मिला। और तीसरी बात इन्होंने बताई मुझे, तीसरी बात राहूल जी, अयोदिया की जनता को बहुत गुसा आया, जब उन्होंने देखा कि राम मंदिर के इनॉगुरेशन में, अयोदिया का एक भी व्यक्ति नहीं था। ये कारण थे, मगर मैं आपको ये काहनी क्यों बता रहा हूँ, क्यूंकि जो मुवमेंट अडवानी जी ने चालू की थी, उस मुवमेंट को, जो जिसका सेंटर अयोदिया था, उस मुवमेंट को इंडिया गडबंदन ने अयोदिया में हरा दिया है। बहुत बड़ी बात कहना हूँ, मतलब इनका पूरा जो सेंटर था, वहाँ पे हमने, आप जैसे कार्यकरताओं ने, कॉंग्रेस पार्टी के कार्यकरताओं ने, और आप जाके पूछिए वहाँ पे, समाजवादी पार्टी के किसी भी नेता से पूछ लीजिए, और वो आपको बताएगा, कि कॉंग्रेस पार्टी का कार्यकरता बबबर शेर जैसे हमारे साथ खड़ा हो गया था, एक इंच पीछे नहीं हटा, तो अयोधिया में, कॉंग्रेस पार्टी ने, इंडिया गडबंदन ने, इनको हराया है, तो अगला स्टेप क्या है, अब इन्होंने क्या किया, अच्छा, अंदर की बात बताता हूँ, अब यहां आया हूँ, परिवार से बात वरी तो अंदर की इंसाइट ट्रैक बता देता हूँ, इंसाइट ट्रैक है, उसी MP ने बताया, राहुल जी यहां पे तीन बार सर्वे हुआ था, नरेंद्र मोदी जी वारा नसी से नहीं लड़ना चाते थे, नरेंद्र मोदी जी अयोदिया से लड़ना चाते थे, उनके सर्वेर आए, तीन बार आए, नरेंद्र मोदी जी आए, और सर्वेर ने उनको कह दिया, नरेंद्र मोधी जी अगर आप अयोधिया से लड़ेंगे आप अयोधिया में हारेंगे आप अयोधिया में मत लड़िये क्योंकि अगर आप लड़ गए आपका राजनेतिक करियर अयोधिया में खतम हो जाएगा इसलिए आयोदिया से नहीं लड़े वारा नसीर से लड़े और वारा नसी में हमने एक दो छोटी गलती कर दी नहीं तो वहाँ उनको निपट लेते हैं मतलब आप देखिए आयोदिया में उनी के लोगों ने उनसे कहा कि हारोगे और काशी में कितने से जीते एक लाख वोट से जीते मतलब जान बचा के निकले हैं सचा ही है जैसे मैंने पार्लिमंट हाउस में कहा हमारा काम यह जो लगा रखा है मैंने आज यह यह जो चिन लगा रखा है इसको क्या कहते है अबे मुद्रा कहते है यह आपका चिन है इसको भूलो मत आप आप आज वापिस जाओगे अलग-अलग धर्म के लोग हो आप हर धर्म में यह चिन आपको दिखाई देगा गुरू नानक जी की फोटो देखिए महवीर की देखिए बुद्धा की देखिए इसलाम में भी जैसे मैंने पार्लिमेंट में कहा दुआ मांगी जाती है दोनों हाथ से ऐसे मांगी जाती है आप आप शिव जी की फोटो देखिए उसमें आपको यह दिखाई देगा और इसका मतलब है डरो मत डराओ मत और मैं आपसे यहां कहने आया हूँ इन्होंने आपके ओफिस पे आपके कार्यकरताओं पर आक्रमन किया है अब आपको डरना नहीं है डराना नहीं है इन्होंने हमारे ओफिस पे धमका कर ओफिस को तोड़ कर हमें चैलेंज दिया है चैलेंज क्या है गुजरात के चुनाव में मैं आपको बता रहा हूँ, हम सब मिलकर इनको गुजरात में हराने जा रहे हैं जो हमने कहा, और लिखके ले लो, लिखके ले लो Congress Party की जो आत्मा है, वो गुजरात के चुनाव में लड़ेगी और नरेंद्र मोदी और BJP को गुजरात में, जैसे हमने अयोद्या में हराया है वैसे ही हम गुजरात में इनको हराने जा रहे हैं कौन हराएगा, हमारे लीडर हराएंगे, हमारे बबर्शे टाइगर हराएंगे आप को आप देख रहे हो, मैं बता रहा हूँ आपको देखो, 50% आप में से लोग, 50% आप क्या सोच सकते थे, मैं आपको पूछता हूँ, आप क्या सोच सकते थे, चुनाव से पहले, आप सोच सकते थे, कि अयोद्या में BJP हारेगी आप सोच सकते थे, कि नरेंद्र मोदी जान बचा के निकलेगा, मतलब मार्जिन ऐसे, तुक्के से निकलेगा, सोच सकते थे मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे यह योद्या में हारे, वैसे यहाँ पर हारने जा रहे है आपको सिर्फ एक काम करना है, एक काम करना है आपको, आपको सिर्फ गुजरात की जनता को सिर्फ एक बात बुलनी है, आपको डरना नहीं है, बिना डरे अगर आप BJP से लड़ गए, चाहे आप किसान हो, मजदूर हो, छोटे वियापारी हो, अगर गुजरात की जनता बिना डरे लड़ गई, BJP सामने नहीं खड़ी हो पाईगे, दूसरा उधारन देता हूँ, आप कॉंग्रेस पार्टी को जानते हो, हमारी पार्टी में कोई डरता है, कैसे मालूम, कैसे मालूम, हमारी पार्टी में दिल से बात कर देते हैं, बड़ा सा बड़ा हो, राहूल गांदी हो, हमारे पार्टी के लोग कहते हैं, राहूल गांदी मुझसे कहते हैं, मेरे कमरे में आके कहते हैं, राहुल जी ये जो आपने किया हमें अच्छा नहीं लगा कहते हैं मैं बता रहा हूँ आपको और मैं कहता हूँ आपने सही बोला इस बार मैंने ऐसे नहीं करना था जो आप बोल रहे हो वैसे करना था हम ड़ते नहीं हैं ना हमारे कार्यकर्ता हमें बोलने से ड़ते हैं, ना हम अपनी कार्यकर्ता की बात सुनने से ड़ते हैं, ना हमारा कार्यकर्ता हमसे ड़ता हैं। अब देखिए, मैं आपको रियालिटी बता रहा हूं। BJP में नरेंद्र मोदी बेटे हैं। उनकी पूरी टीम बैठी है उनके सामने, मैं आपको इंटर्नल बात बता रहा हूं, उन में से कोई नरेंद्र मोधी को नहीं चाहता, मगर कोई नहीं चाहता, मतलब पूरी लीडर्शिप टीम देख लो आगे बैठी है, मैं बता रहा हूं आपको, अंदर की बात बता रहा हू कोई नहीं चाहता, मगर दम नहीं है, डरते हैं, अगर नरेंदर मोधी जैसा लीडर कॉंग्रेस पार्टी में होता, पूरी कॉंग्रेस पार्टी खड़े हो जाती, कहती है, नहीं, हम डरते नहीं है, हटो यहां से, मगर उनकी पार्टी में धम नहीं है, उनके कारेकरताओं में धम नहीं है, आप देखो न, एक आदमी खड़ा वहां पे, सब की हवा निकल गई, मतलब कारेकरताओं की हवा निकल गई, RSS की हवा निकल गई, सारे लीडर्स की हवा निकल गई, सच बोल रहा हूं न? और हमारे मतलब छोटा सा छोटा कारे करता होता है टाईगर होता है आता है Congress President के सामने आता है राहूल गांधी के सामने आता है कैता भाईया मेरे दिल में यह बात है आपको ना लगे मैं तो बोल रहा हूं तो यह Congress Party अंग्रेजों के साथ ये खड़े हो गए थे सारे के सारे रेसेस वाले हम लड़े थे हम लड़े थे हम लड़े थे हमने कहा देश से हमने कहा था डरो मत डराओ मत हमने कहा था बीजेप के लोगे हाथ चोड़के कहाता भाईया डर गए हम जो करना है कर लो तो आप अपनी हिस्ट्री समझो जो डर की भावना होती है न वो आप में नहीं है उनमें है और इसी के कारण मैं आपको बता रहा हूं कॉंग्रेस पार्टी गुजरात में जीतेगी और गुजरात से ही नहीं कॉंग्रेस पार्टी बनेगी क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी मैं गहरी बात बोल रहा हूं मैं ऐसी आलतु फालतु बात नहीं करता हूं देखिए कॉंग्रेस पार्टी बनी कहा थी मतलब हमारे जो सबसे बड़े नेता थे जिन्होंने रास्ता दिखाया था आप क्या सोचते हो जब यहां अंग्रेज राज करते थे क्या डर नहीं था गुजरात के वियक्ति ने कहा था महात्मा गांदी ने देश को कहा कि देखो डरो मत डराओ मत और आग गुजरात से शुरू हुई थी और आज अगर कॉंग्रेस पार्टी है तो वो पार्टी वो भावना वो सोच गुजरात से शुरू हुई थी इसलिए जब इनोंने हमारा ओफिस तोड़ा मैंने सोचा भहिया मौका मिल गया अब हम इनको सबब सिखाएंगे जैसे इनोंने हमारा ओफिस तोड़ा वैसे ही हम उनकी सरकार को तोड़ने जा रहे हैं अच्छा अब मैंने दरो मत की बात करी मगर एक शिकायत भी है एक शिकायत भी है ये भी नहीं है कि कॉंग्रेस पार्टी गुजरात में कमिया नहीं है ये कहना पड़ेगा कहना पड़ेगा कमी क्या है एक कार्यकरता ने मुझे बहुत अच्छी तरह बताया कॉंग्रेस पार्टी के कार्यकरता ने राहुल जी कहता है मुझे राहुल जी ये Congress Party में एक मुश्किल है दो तरीके के घोड़े होते हैं एक race का घोड़ा होता है दूसरा शादी का घोड़ा होता है ये आप कभी-कभी Congress Party क्या करती है race के घोड़े को शादी में भेज देती है और शादी के घोड़े को race में लगा देती है तो उसने कहा ये आप बंद करा दीजे रेस के गोड़े को आप रेस दोड़ाईए और शादी के गोड़े को आप शादी में बेजिए तो ये हमें गुजुरात में करना है जो रेस का गोड़ा है जो त्यार है दोड़ने के लिए त्यार है उसको race में लगाना चाहिए और जो हमारे शादी के गोड़े हैं जो है वो है उनको हमें शादी में बाराद में नचा देना चाहिए तो अब मेरा कहना है कि ये काम seriously करना है हम पिछले चुनाओं में आप भी जानते हो मैं भी जानता हूँ कि हम बीजेपी से पिछले चुनाओं में नहीं लड़े थे ठीक से नहीं लड़े थे उससे पहले चुनाओं में 2017 में हम तीन महीने कहलो चार महीने कहलो चार महीने तीन महीने हम लड़े और नतीजा आपने देखा आपने देखा गुजरात के सीनियर नेताओं ने मुझे बस में कहा मैं बता रहा हूँ आपको इंसाइड ट्रैक मुझे बस में कहा कि राहुल जी गुजरात में हमें 40 सीटे मिलेंगी मैंने उनसे कहा 40 नहीं हम चुनाव जीतने जा रहे हैं और 16 सीट से हम चुनाव हारे हैं अब 3 साल है तीन महीने में हम फिनिश लाइन तक पहुँच गए थे तीन साल में हम फिनिश लाइन को मतलब उदर पीछे छोड़के निकल जाएंगे हम मैं आपको यहां कह रहा हूँ कि आप लोग गुजरात में कितने साल बाद तीस साल हो गए मैं आपको बता रहा हूँ मानो ना मानो आप मेंसे 50 परसेंट अभी मान रहे हैं और 50 परसेंट कह रहे हैं नहीं होगा जो 50 परसेंट मान रहे हैं मैं आपसे बात कर रहा हूँ जो 50 परसेंट मान रहे हैं मैं आपसे बात कर रहा हूँ आप लड़ जाओ और ये बागी 50% बैठे हैं उनकी माइंड बदल दो नहीं आपार हो जाएगी सरकार बन जाएगी और मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि AICC की टीम राहूल गांदी मेरी बहन सारे के सारे सीनियर लेडर आपके साथ यहां कड़े होंगे आपके साथ मिलकर इनकी सरकार को तोड़ेंगे आपने बहुत सहा है बहुत लाठियां खाई है बहुत अपमान हुआ है आपका गालिये खाई हैं आपने अब बहुत हो गया अब इनको हमें सबक सिकाना है और हम इनको हराने जा रहे हैं और और नफरत से नहीं महबबच से महबच से आप देखना महबच से हम इनको हराएंगे कैसे क्यूंकि नरेंदर मोधी ची का जो विजिन था वो गुबारा जो था वो फढ़ गया है फटाक से वो फढ़ गया है आप सोचिए पार्लिमेंट हाउस में नरेंद्र मोधी वहाँ बैटे मैं यहाँ और मैंने प्रधान मंत्री जी उनके सामने कहा कि नरेंद्र मोधी जी आप एक व्यक्ति भी नहीं कह सकता हूँ पता नहीं आप क्या है क्योंकि आप नहीं कहा कि मैं नॉन बायोलोजिकल हूँ मैं biological नहीं हूँ और मेरा मेरा सीधा direct connection है इश्वर से अरे भया आपका direct connection है इश्वर से तो एयोदिया कैसे हार गए कैसे हार गए तो हमारे प्रधान मंत्री सोचते है कि बाकी सब लोग biological गुजरात की जनता बीूलोगीकल, गांटीजी पाली लॉजीकल, हिंदुस्तान के किसान, मजदूर, सब लोग बायोजीकल, और नरेंद्र मोधी नोण बायोजीकल, स्पीकर जी ने स्पीकर सर ने मुझे कहा ऐसे मत बोलिये मैंने का मैं थोड़ी बोल रहा हूँ यह तो प्रधान मंत्री बोल रहे थे मैं तो उनकी बात कर रहा हूँ स्पीकर बिल्कु चुप हो गए बात तो सही है बात तो सही है यह राहूल गान्दी के शब्द थोड़ी है यह तो इंदुस्तान की प्रधान मंत्री के शब्द है नॉन बायोलोजिकल अब सोचिए वो व्यक्ति जो अपने आपको नॉन बायोलोजिकल समझता है और देश की जनता को बायोलोजिकल समझता है कि मतलब मैं यहां और बाकी जनता वहां वो गुजरात को विजन कैसे दे सकता है जो किसानों का दर्द नहीं समझ सकता, मजदूरों का दर्द नहीं समझ सकता, डाइमंड इंडिस्ट्री में जो काम करते हैं, उनका दर्द नहीं समझ सकता, non-biological व्यक्ति वो गुजरात को कैसे रास्ता दिखा सकता है नहीं दिखा सकता तो अब आपका काम है गुजरात को विजन देना गुजरात के युवाओं को, किसानों को, मजदूरों को, माताओं, बेहनों को विजन देना कि भाईया हम आपके लिए ये करने जा रहे हैं आपने हमारा मैनिफेस्टो देखा, हिला के रख दिया था पीजेपी को आपने देखा, वैसा मैनिफेस्टो बनाना है गुजरात के लिए गुजरात की जनता से मिलकर एक लाक लोगों ने हमारा मैनिफेस्ट बनाय था वैसे ही हम गुजरात में लाकों लोगों से पूछ कर अपना मैनिफेस्ट बनाएंगे गुजरात को विजन देंगे और फिर चुनाओ पूरा दम लगा के लड़ेंगे और यहां इनके जो सरकार है उसको तोड़के हटपरे कर देंगे